TCP transmission control protocol network programming देख रहे हैं हम सी में, इसमें socket programming देखेंगे। तो पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देता हूं कि इसमें हम एक सर्वर बनाएंगे, एक क्लाइंट बनाएंगे, एक ही सिस्टम में बनाएंगे, लिनक्स में बनाएंगे और फिर इनका कम्युनिकेशन होगा आपस में। तो सॉकेट यहां से शुरू करेंगे, पहले सॉकेट ओपन करेंगे दोनों जगह पे, सॉकेट बाइंड करेंगे। ये पोर्ट नंबर के साथ बाइंड होता है, इसका मतलब सॉकेट केवल समझ लीजिए आप एक प्रोटोकॉल होता है टीसीपी यूडीपी और साथ में IP address plus port number. तो यहां पर हम बाइंड करेंगे, उसके बाद यहां से सॉकेट से कनेक्ट लगाएंगे, कनेक्ट करेगा क्योंकि अब सॉकेट सुनने लगा है, यानी सर्वर सुनने लगा है, लिसन करेगा। उसके बाद ये कनेक्ट को एक्सेप्ट करेगा, यानी कि इसकी एक्सेप्टेंस देगा। उसके बाद सेंडिंग रिसीविंग शुरू होगी, फिर क्लोज, दोनों क्लोज करेंगे। अब अंतर क्या है इसमें और जो कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल यूडीपी में अंतर ये बनता है कि यहां पर आप देखिए एक दो तीन क्या क्या चीज नहीं है, कनेक्ट नहीं है, यहां लिसन नहीं है, और तीसरी चीज क्या है, एक्सेप्ट नहीं है, ये चीज नहीं है इसमें। तो ये अंतर रहेगा और इस हिसाब से हम प्रोग्राम की संरचना करेंगे, इसको हम बनाएंगे। ये लिनक्स में हम बना रहे हैं, उबुंटू है इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है। यहाँ पर हम एक फोल्डर बना लेते हैं, किसी भी जगह बना लीजिए एक फोल्डर। इस फोल्डर का हम नाम रख लेते हैं टीसीपी क्लाइंट सर्वर, और इस फोल्डर के अंदर हम दोनों फाइलें रख देंगे, आपकी क्लाइंट फाइल भी और सर्वर फाइल भी। तो ये फोल्डर हो गया, इसके अंदर दो टेक्स्ट फाइल बना लीजिए। वैसे आप इसको इसके लिए कोई और भी यूज कर सकते हैं जैसे कोड ब्लॉक्स वगैरह, लेकिन हमने यहाँ दोनों फाइल बना रखी है तो दोनों फाइल हम बना लेंगे। और उसमें देखिए टीसीपी क्लाइंट सर्वर आप देख रहे हैं फोल्डर, इसके अंदर अंदर हम पहले एक फाइल बना लेते हैं TCP client dot C, dot C file है, सी का प्रोग्राम लिख रहे हैं, तो TCP client dot C file बन गया ये आपकी। और फिर उसके बाद दो हम फाइल बनाएंगे यहाँ पर, एक टीसीपी क्लाइंट डॉट सी और TCP server dot C, दो फाइलें इसके अंदर आ जाएंगी। तो फिर उसके बाद हम इसमें एडिटर में जाके इसमें अपना एक एक करके कोड लिखेंगे। तो यहाँ पर ये दूसरा मैंने टेक्स्ट एडिटर खोल दिया है, इसमें जो फाइल का नाम लिखेंगे, एक टीसीपी क्लाइंट हो चुका है, TCP server dot C, TCP server dot C, तो यहीं पे चेंज कर देता हूं मैं, टीसीपी सर्वर डॉट सी बन जाएगा ये। ओके, दो फाइलें बन चुकी हैं, दोनों फाइलें हमने एक ही फोल्डर में रख दी है। अच्छा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, कहीं भी आप रख सकते हैं। और उसके बाद हम एक एक करके इसमें टीसीपी क्लाइंट पहले लिख लेते हैं। तो जब क्लाइंट लिखेंगे तो इसमें आप देखिएगा कि क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है हमें। Hash include S T D I O dot H, ये तो स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट है, स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट फाइल हमारी लगती है सी प्रोग्राम के लिए। अब इसको कॉपी करके पेस्ट कर देता हूं। यहां पर हमारी हो गई S T D lib S T D क्योंकि लाइब्रेरी फ़ंक्शन यूज़ करने वाले हैं तो S T D lib dot H हो गया। और तीसरी फ़ाइल हम डाल देते हैं इसमें स्ट्रिंग, स्ट्रिंग फ़ंक्शंस कुछ यूज़ करेंगे तो string.h हो गया। उसके बाद कुछ नेटवर्क की चीज़ें ले आए यहाँ पर, तो क्या क्या हो गया आपका, एक हो गया सिस, ये sys/socket.h। अब sys/socket.h इसमें ये डिफाइन करता है सॉकेट एडीडीआर स्ट्रक्चर, जिसके अंदर सारी कंटेंट रहेगा, है ना। जो हम तीन चीजों की बात करेंगे मैं आप बताऊँगा आपको, तो ये इसके लिए है टाइप्स, जो अलग अलग टाइप्स होंगे उसके लिए है। फिर आपका यहां पर एक और फाइल हम देंगे, जो फाइल हो गई आपकी net, net slash net I net slash I N dot H. ये जो फाइल है इसमें डेफिनेशन होते हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल फैमिली के। तो ये जो हेडर है ये डिफाइन करेगा sock ADDR underscore I N. दो चीजें हैं, सॉक एडीडीआर जो है वो मेन है, लेकिन हम जो बनाएँगे वो बनाए, हम जो डील करेंगे sock ADDR underscore I I N. तो मेन जो होता है सॉक एडीडीआर, उसके लिए हमने एक फाइल इंक्लूड कर ली। अब आरपा स्लैश आई नेट भी हमने कर लिया। ये जो आरपा स्लैश आई नेट है ये भी इसमें जरूरी है। तो यहां पर हमने ये इंक्लूड कर लिए सारी फाइलें। अब हम प्रोग्राम शुरू करते हैं। आरपा जो आई नेट है वो डिफाइन करता है I net A D D R S T R L E N, ये सब चीजें। अब हैश डिफाइन पोर्ट कर दीजिए, क्योंकि हार्ड कोड करेंगे, कमांड लाइन पे कुछ नहीं देंगे, हार्ड कोड कर देते हैं। हैश डिफाइन पोर्ट, जो भी नंबर आप देना चाहें वो नंबर नंबर दे दीजिए। वॉइड मेन पे आइए और यहां पर प्रोग्राम लिखना शुरू करते हैं। कुछ चीजें हमें दोबारा इनिशियली यहां पर देनी पड़ेंगी, जैसे हमने इंटीजर क्लाइंट सॉकेट दे लिया। बेसिकली ये क्या होगा अभी आप देखेंगे। और फिर उसके बाद जैसे हम क्लाइंट सॉकेट यहां बना लेंगे इंटीजर आईएनटी करके, आपको प्रोसीजर याद रखना है जो मैंने आपको ब्लॉक डायग्राम में बताया था। यहां पर होगा struct sock ADDR underscore I N. ध्यान रखिएगा ये जो चीज है ये इंपॉर्टेंट है। सॉक एडीडीआर सब कुछ होता है, लेकिन हम अंडरस्कोर I N कर रहे हैं क्योंकि हम इसको आगे जाके टाइप कास्ट कर देंगे इसी, क्योंकि इससे हम डायरेक्टली जो तीन एलिमेंट है उसको डील कर सकते हैं, उस वाले से नहीं कर पाएँगे। वो एक बड़ा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर मतलब एक तरीके से बड़ा बड़ा डैडी हो गया वो, और ये sock ADDR underscore I N, इसको हम उसके साथ टाइप कास्ट कर देंगे, दोनों कंपैटिबल हैं आपस में। तो sock ADDR underscore I N हमने कर दिया। उसके बाद एक इसका सर्वर एडीडीआर भी बना दिया और हमने एक कैरेक्टर बफर बना दिया, बफर का साइज 1024 दे दिया। अब हम सॉकेट ओपन कर रहे हैं, ये पहला फंक्शन है socket, S O C K E T socket. Socket open कर रहे हैं। जैसे ही हम यहाँ पर यहाँ पर सॉकेट ओपन करेंगे उसके अंदर हम कुछ चीज, चीज देंगे। A F underscore I net देंगे तो एड्रेस फैमिली हो जाएगा, पी एफ जो होगा आपका प्रोटोकॉल फैमिली, तो protocol family P F underscore I net दे देंगे, ये आपका प्रोटोकॉल हो गया। सॉक अंडरस्कोर स्ट्रीम बता रहा है कि टीसीपी है, सॉक अंडरस्कोर अगर डी ग्राम देते तो वो यूडीपी हो जाता, कॉमा जीरो दे दिया, कोई भी बेस्ट प्रोटोकॉल ले लीजिए। फिर उसके बाद हम यहाँ पर एक प्रिंटफ दे रहे हैं। प्रिंटफ आप यहाँ पर लिखेंगे ये सब चीज़ें आपके ऊपर है, आप क्या लिखना चाहें। मेन चीज़ ये है सॉकेट ओपन करना आपको बता रहा हूँ, और जो इसका फ़ाइल डिस्क्रिप्टर सॉकेट जब रिलीज करेगा, मतलब जो देगा वो आपका क्लाइंट सॉकेट पे आएगा, इसलिए I N T client socket बनाया गया था। तो ये एक सॉकेट देख लीजिएगा, ये एक फाइल डिस्क्रिप्टर देता है जो क्लाइंट सॉकेट रहेगा, तो अब क्लाइंट सॉकेट से हम लोग डील करेंगे। तो प्रिंट एफ हमने कर दिया कि क्लाइंट बिल्कुल सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर मेमोरी सेट एक फंक्शन है, इस मेमोरी सेट फंक्शन में क्या करेंगे हम लोग, मेम सेट फंक्शन इसको कहते हैं। इसमें जो जो हमने ऊपर S E R V R A D D R बनाया है ना, जो अभी हमने अभी अभी तो कुछ नहीं किया उसमें बनाया है, उसमें हम स्लैश जीरो डाल देंगे। थोड़ा सा उसको एक तरीके से यूज करने से पहले हम उसको क्लीन कर देंगे, ये समझ लीजिए। साइज क्या है, साइज आपको क्या देना पड़ेगा इसमें, अगर आप जो चीज सर्वर एडीडीआर जो दिया है वही तो सर्वर देंगे, और मेम सेट में यहाँ पर एम परसेंट लगा देंगे सर्वर एडीडीआर में, तो इसको जरा हम एक तरीके से फ्लश कर देंगे, क्लीन कर देंगे। अब अगला जो इसमें आता है वो है हमारा सर्वर एडीडीआर। अब इसमें तीन चीजें देंगे, इसलिए मैं तीन कॉपी कर रहा हूं, ये तीन बहुत जरूरी है। अब हम sock ADDR underscore I N के साथ ही ये डील कर सकते हैं, वो सॉक एडीडीआर जो है उससे नहीं कर सकते, इसीलिए हमको sock ADDR underscore I D N का I N का यूज करना पड़ता है। पहली चीज फैमिली है, दूसरी चीज पोर्ट है, तीसरा है आपका IP address. Family port address, family port address, ये तीनों तीनों चीजें क्लाइंट सॉकेट के साथ होनी चाहिए। तो वो हम स्ट्रक्चर में देंगे, स्ट्रक्चर के अंदर तीन चीजें आएंगी। A F underscore I net हो गया, जैसे एड्रेस फैमिली मैंने कह दिया, P F underscore I net किया था, कोई भी पी एफ मतलब होता है प्रोटोकॉल फैमिली, ए एफ हमने क्लियर कर दिया address family, underscore I net internet पे हम यूज करने हैं टीसीपी आईपी बेस्ड। अब यहां पर एच टी ओ एन एस जो फंक्शन है ना, ये जो H T O N S function है ये केवल कन्वर्जन करता है नेटवर्क बाइट बाइट ऑर्डर और जो होस्ट बाइट ऑर्डर है उसमें कन्वर्जन करता है। तो इसमें जो पोर्ट आएगा उसको कन्वर्ट करके ये प्रॉपर तरीके से कन्वर्ट करके ये पोर्ट में डाल देगा। अब हमको I net underscore I net underscore A D D R है, तो जो हम यहां पर हम दे रहे हैं क्योंकि ये लोकल है, लोकल मशीन है, लोकल का हमेशा लूप बैक होता है one twenty seven point zero point zero point one. अब इसमें I net underscore A D R करेंगे तो ये इसके फॉर्म को चेंज करेगा और एड्रेस में डाल देगा जो वो एड्रेस चाहता है, उस तरीके से ये कर गए। ये दोनों फंक्शन हो गए ना, एच टी ओ एन एस और I net underscore A D R, ये काम करेंगे। अब अगला काम क्या बताया था मैंने, कनेक्ट करने का काम। कनेक्ट करने का काम क्या करेगा, देखिए कनेक्ट के अंदर हम पहले तो ये इसका फाइल डिस्क्रिप्टर देंगे सॉकेट का, क्लाइंट सॉकेट, कॉमा दीजिए यहाँ पे, क्योंकि अब हमको कनेक्ट करना है। तो कनेक्ट किससे किसके साथ करेंगे, क्लाइंट है तो सर्वर के साथ जाके कनेक्ट करेंगे, है ना। तो आपको एम परसेंट सर्वर एडीडीआर हमने दे दिया, उसके साथ जाएगा। लेकिन मैंने आपको बताया था ये sock ADDR underscore I N है, ऐसे काम नहीं चलेगा, इसको हमको मेन से टाइप कास्ट करना पड़ेगा जो हमारा एक्चुअल होता है वही असली है। तो स्ट्रक्ट सॉक एडीडीआर स्टार यहां दिया और एम परसेंट लगा के हमने इसको टाइप कास्ट कर दिया। इसलिए हमने जो फाइलें इंक्लूड कर दी थी ना, एक में डेफिनेशन सॉक एडीडीआर की है, एक में definition sock ADDR underscore I N की है। ये हो गया। उसके बाद हम कॉमा करके साइज दे देंगे इसका, साइज साइज ऑफ ऑपरेटर तो पता है आपको, रन टाइम में साइज निकाल लेता है, सर्वर एडीडीआर हमने दे दिया। तो ये अब कनेक्ट कनेक्ट स्थापित हो गया। अभी इसमें कुछ डिबगिंग करूंगा, मैं चेंज करूंगा, मैं आपको बताता हूं कैसे क्या करूंगा। ये स्लैश जीरो जो है तेईसवें लाइन में और छब्बीसवें लाइन में one twenty seven zero zero one वाला है, इसको हम चेंज करेंगे। प्रिंट एफ लगा देते हैं, क्लाइंट सॉकेट जो कनेक्शन हम कहेंगे कि कनेक्शन स्थापित हो गया, इसके लिए प्रिंट एफ लगा दीजिए। और भी तरीके हैं, कोई अपना एरर मैसेज वाला एक फंक्शन बना के आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आप मेरा जो यूडीपी का प्रोग्राम देखेंगे उसमें ये सब चीज़ें दी गई हैं, उसमें हमने खुद एक फंक्शन बनाया है। अब हो गया रिसीव। पहले क्या होगा, क्लाइंट क्या करेगा, पहले हमने सॉकेट बनाया, फिर इसमें ये तीनों चीजें दी, फिर कनेक्ट कर दिया सर्वर के साथ। अब receive, R E C V, receive, receive कहां से, क्लाइंट सॉकेट जो हमने इसका फाइल डिस्क्रिप्टर वो दे दिया, कॉमा बफ दे दिया 1024, यानी कि इस बफर में कंटेंट आने वाला है। रिसीव कंटेंट आएगा ना तो बफर हमको बनाना पड़ेगा, तो हमने बफर बना दिया बी यू एफ करके, ऊपर 1024 साइज दिया था। तो कनेक्ट टू सर्वर सक्सेसफुली जो मैंने लिखा, इसको हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। यहां पर हो गया डेटा रिसीव्ड, डेटा रिसीव्ड कहां से आ रहा है डेटा, आप समझ गए होंगे क्योंकि ये क्लाइंट है, अभी सर्वर लिखा जाना बाकी है, सर्वर अभी हम लिखेंगे। प्रिंट एफ ये कर दीजिए, तो यहां पर डेटा रिसीव्ड परसेंट एस, और यहां पर क्या लिखेंगे, कुछ idea, B U F, buf, buffer, buffer में जो आ गया उसको हम उठा के परसेंट एस से प्रिंट कर देंगे कि साहब हमको ये मिल गया है। उसके बाद हम एक और यहां पर चीज दे देते हैं, अब हम क्लोज कर देंगे कनेक्शन को, बस इतना काफी है। छोटा सा प्रोग्राम लिख रहे हैं ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाए। क्लोजिंग कनेक्शन हो गया, ये कनेक्शन क्लोज हो जाएगा। इसमें बहुत सारी चीजें नहीं हैं, ये आपके बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए है, क्योंकि अगर आप मेरा यूडीपी का देखेंगे तो यूडीपी में बहुत डिटेल में बताया गया है, लेकिन फिलहाल इसको हम सब केवल जो बिगनर्स हैं उनके लिए समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये फंक्शन बड़े थोड़े अजीब से लगते हैं, एक्सप्लेनेशन इसका नहीं हो पाता है, तो उसको हम समझ लें। अब यहाँ पर दो चीज़ चेंज करूंगा, मैंने आपको बताया था लाइन नंबर 23 और लाइन नंबर 26 में हम चेंज करेंगे। ये जो स्लैश जीरो है इसमें डबल कोट्स नहीं आएगा, सिंगल कोट आएगा, ये चेंज कर लीजिए। और लाइन नंबर 26 पे आइए, one twenty seven zero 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 one तो ऐसे नहीं देंगे ना, इसको हम डबल कोट में देंगे। I net A D R A D D R जो है वो इनपुट लेता है डबल कोट्स में, तो यहाँ स्लैश जीरो जो था उसको मैंने सिंगल कोट्स में दे दिया, ये क्लियर हो गया। ट्वेंटी थर्ड में मैंने एक चेंज किया है। उसके बाद हम आएंगे यहाँ पर 26वें लाइन में और one twenty seven zero zero one जो है इसको डबल कोट्स में डाल दीजिए। प्रोग्राम आपके सामने है, ये फाइनल प्रोग्राम है, ये फाइनल प्रोग्राम है। चलिए साहब, इसको आप चाहें तो G C C T C P client dot C dash O client, तो क्लाइंट डॉट आउट बन जाएगा इससे। अब इसको अगर आपको रन कराना है तो आप क्या करेंगे, डॉट स्लैश क्लाइंट, अब ये आपका प्रोग्राम चल जाएगा। ओके, नाउ हम क्या कर देंगे इसके लिए, अब हम सर्वर प्रोग्राम बनाएंगे। तो मैं क्लाइंट की सारा कंटेंट कॉपी कर लेता हूं और सर्वर में डाल देता हूं, ताकि आपको पता रहे कि सर्वर और क्लाइंट में अंतर क्या है, क्या अंतर हुआ है। अगर मैं डायरेक्ट लिखूंगा तो इसमें आपको समझ में थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, क्लाइंट का सारा कंटेंट उठाइए मतलब सारा कॉपी करिए और जाके TCP server dot C में डाल दीजिए, क्योंकि T P C TCP server dot C अभी खाली है। अब इसको ध्यान से देखिएगा, एक एक करके मैं इसमें चीज़ें हटाऊंगा या जोड़ूंगा। तो शुरुआत हम ऊपर से करते हैं और ये फाइलें आपके सामने हैं ही। अब इसमें जैसे अगर आप कई चीज़ें अब यूज़ नहीं करते हैं, कई कई चीज़ें यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो उसको हम हटाएंगे। और मैं आपको बता देता हूँ कि ये सबको रहने दीजिए। और फिर उसके बाद हैश डिफाइन पोर्ट तो हमने 5555 किया हुआ है। यहाँ पर आप देखिएगा ये जो आई एन टी है जो मैंने क्लाइंट सॉकेट किया था, यहाँ पर हम सॉक एफ डी कर देते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं, ये कोई ऐसा कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। सॉक एफ डी दे दिया हमने। यहाँ पर हमने ये बनाना ही बनाना है, struct sock A D D R underscore I N, ये तो करना ही करना है। मैंने आपको बता दिया था sock under A D D R underscore I N जो कंटेंट होता है उसके अंदर हम ये तीनों चीजें डाल सकते हैं। क्या क्या, फैमिली, पोर्ट, एड्रेस, यानी कि प्रोटोकॉल, पोर्ट और आईपी एड्रेस। यहां पर एक नया सॉकेट बनेगा, ठीक, इंट न्यू सॉकेट। तो नया सॉकेट हमारा बन रहा है क्योंकि ये सर्वर है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर न्यू सॉकेट बनाया, न्यू सॉकेट के लिए भी यही काम करना पड़ेगा, है ना। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको लेते हैं struct sock A D D R underscore I N और इसका नाम हम परिवर्तित कर देते हैं क्योंकि नया सॉकेट बन रहा है, क्योंकि ये आपने देखा था ना वो एक्सेप्ट करेगा, लिसन और एक्सेप्ट चल रहा था, तो न्यू एड्रेस न्यू एडीडीआर कर देते हैं इसको। नाम आपके ऊपर है जो आप देना चाहें। अब आप क्या करेंगे, सॉकेट ओपन करेंगे, क्योंकि यहां भी सॉकेट ओपन होता है, लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, socket L E N underscore T, socket length underscore T, ये भी आपको जो ऊपर हेडर फाइल्स है उसमें मिल जाएगा, तो इसमें कोई समस्या नहीं आएगी। A D D R underscore size, तो ये हमने साइज के लिए ले लिया। यहां बात बन गई, हमने दो तीन चीजें कर दी हैं, हमने एक न्यू सॉकेट और फिर न्यू एडीडीआर भी दे दिया। अब यहां देखिए कि हमको सॉकेट ओपन करना है, तो सॉकेट ओपन, यहां क्लाइंट सॉकेट तो काम नहीं चलेगा, वहां सॉक एफडी दिया हुआ है तो सॉक एफडी यहां रिप्लेस कर देता हूं। क्लाइंट सॉकेट था, क्लाइंट सॉकेट था, क्लाइंट प्रोग्राम ही हमने सॉक एफडी दे दिया। और फिर उसके बाद यहाँ पर P F underscore I net वो तो चले गई, जो प्रोटोकॉल फैमिली है, सॉक अंडरस्कोर स्ट्रीम मतलब हम टीसीपी पे बात करना चाहते हैं। और बाकी आपका ये print F server socket created successfully, ये मैंने कर दिया। अब नेक्स्ट जो चीज़ है यहाँ पर देखिएगा, मेम सेट वगैरह सब चल रहा है। आपको फैमिली, पोर्ट और एड्रेस, फैमिली, पोर्ट और एड्रेस, और मैंने आपको बताया सर्वर क्लाइंट दोनों एक ही पे चल रहे हैं, दो सर्वर क्लाइंट तो दोनों एक ही पे चल रहे हैं ना। तो एच टी ओ एन एस जो होता है वो कन्वर्ट क्या करता है, जैसे होस्ट को, होस्ट ऑर्डर जो नंबर होता है उसको कन्वर्ट कन्वर्ट करता है आपका नेटवर्क बाइट बाइट ऑर्डर में। तो ये ये भी चीज चलेगी, मेम सेट भी चलेगा, सर्वर एडीडीआर में भी तीनों चीज डाल देंगे। अब यहाँ पर बाइंडिंग करेंगे, अब बाइंड चलेगा, क्लाइंट सॉकेट तो काम नहीं करेगा, यहाँ सॉक एफडी डालना पड़ेगा, बाइंड करेगा ये, तो सॉक एफडी डाल दिया हमने। अब यहाँ पर आपका ये फाइल डिस्क्रिप्टर है, यही है तो असली चीज है, क्योंकि सॉकेट तो यही रिटर्न कर रहा है ना, यही फाइल डिस्क्रिप्टर है। बाकी स्ट्रक्ट सॉक एडीडीआर वो सब चीजें वैसी रहने दीजिए, बिल्कुल सेम चीज वैसी रहने दीजिए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर करेंगे बाइंड, मतलब प्रिंट एफ कर दीजिए, बता दीजिए बाइंड टू पोर्ट, क्योंकि बाइंडिंग का मतलब ये है कि आप पोर्ट नंबर से इसको बाइंड कर रहे हैं सॉकेट को, क्योंकि जो पोर्ट नंबर होता है उस पर कोई सर्विस चल रही होगी या कोई एप्लीकेशन चल रहा होगा, कोई प्रोसेस चल रहा होगा, तो एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम, क्योंकि हमारा तो एक ही सिस्टम है, तो हमको उस पोर्ट नंबर के हिसाब से इसको बाइंड करना पड़ेगा। पॉइंट पोर्ट क्या नंबर है आपका, ये 555 जो मैंने बताया, ठीक है साहब। ये हमने यहाँ पर बाइंड टू पोर्ट नंबर यहाँ पर आप दे दीजिए, ये इसको 5555 कर दीजिए, four four five five, four four five five अगर यहाँ किया तो वहाँ पर भी four four five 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 होना चाहिए, ठीक है। तो इसको बाइंड नंबर क्या कर दीजिए, वो ये नंबर वाला दे दीजिए जो इसका हाई डिफाइन है, क्योंकि एक, एक ही पोर्ट हमका हम यूज कर लेंगे, ठीक। अब आपका आ गया लिसन, लिसन में आ गया। अब लिसन करना चाहते हैं सॉक एफ डी कॉमा, ये जो छह है ये कितने बार में लिसन करना चाहते हैं, यानी कि आप क्यू में कितना रखने चाहते हैं एक बार में। सॉक एफ डी तो खैर आपका फाइल डिस्क्रिप्टर, डिस्क्रिप्टर हो गया सॉकेट का, 6 7 8 10 जितना भी आप देना चाहें, 5 4, वो आपके ऊपर है कितनी आप लिसन एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद एक एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद कितना एक्सेप्ट करेंगे, तो हमने 6 दे दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर एक देखिएगा, यहाँ पर भी कुछ परिवर्तन मैं कर रहा हूँ। वो परिवर्तन ये है कि हम इसके नीचे एक प्रिंट एफ लगा देते हैं और प्रिंट एफ में हम लिख देंगे लिसनिंग या लिसनिंग, ये हो गया हमारा। अब ये लिसन करने लगेगा, सुनने लगेगा, और एक ही बार लिसन करेगा, या मल्टीपल लूप नहीं चलेगा, एक ही बार लिसन करेगा। अगर आपको बार बार लिसन करवाना है तो वाइल लूप लगाना पड़ेगा ऊपर, वाइल वन करके। अब लिसन कर रहा है तो हम यहाँ पर हम नया सॉकेट क्रिएट कर रहे हैं, न्यू सॉकेट, ठीक है जी। न्यू सॉकेट अब जो एक्सेप्ट करेगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट जो आएगा, मैंने आपको बताया था ये पहले, वो वहां से कनेक्ट करेगा तो ये एक्सेप्ट भी करेगा, तो बाइंड हो गया। अब हमारा एक्सेप्ट का काम शुरू हो गया। तो सॉक एफ डी ये हो गया, ये तो खैर हमको डालना पड़ेगा कॉमा, ये, ये चीज देखिएगा, struct sock ADDR server ADDR, ये जो चीज थी, ये वाली जो चीज थी, क्योंकि हमको ये सर्वर एडीडीआर जो था, पहली चीज तो बताऊं, स्ट्रक्ट सॉक एडीडीआर इसमें हमको कन्वर्ट करना ही पड़ता है, इसको टाइप कास्ट करना ही पड़ता है, क्योंकि इसी से काम चलता है। ये जो सॉक एडीडीआर अंडरस्कोर I N हमने बनाया है ना, ये जो मतलब जो स्ट्रक्चर है ये हमारे हैं। अब हमने सॉक एल एन एक वो साइज दे दिया था, तो साइज यहां पर डाल दीजिए एडीडीआर अंडरस्कोर साइज, ये हो गया। अब न्यू सॉकेट में ये एक्सेप्ट करेगा, न्यू सॉकेट में दे देगा एक जो रिटर्न टाइप आएगा। अब हम एक फंक्शन यूज कर लेते हैं, जो फंक्शन है आपका S T R C P Y, क्योंकि जो कंटेंट आएगा उसको तो डालना भी पड़ेगा और फिर दिखाना भी पड़ेगा। तो बी यू एफ बनाया था, आपको याद होगा, बफ, तो इसमें हम डाल देंगे हेलो फ्रॉम, हेलो फ्रॉम, जो आप जैसा लिखना चाहें वो आपकी मर्जी है, हेलो फ्रॉम मी कर देते हैं या जो भी आप लिखना चाहें। तो स्ट्रिंग कॉपी हो गया, ये बफर में डाल दिया हमने, ठीक। अब हम क्या करेंगे, अब आपको सेंड करना है, अब सेंड रिसीव अब शुरू होगा, तो सेंड करना है। अब सर्वर से आप सेंड करेंगे क्लाइंट में, तो सेंड क्या कर रहे हैं, क्योंकि एक्सेप्ट ने क्या किया, एक्सेप्ट ने जो भी निकाला वो न्यू सॉकेट को दिया, तो न्यू सॉकेट लिखेंगे यहाँ पर, सेंड न्यू सॉकेट। ध्यान रहेगा न्यू सॉकेट इसलिए बनाया था, और वो भी सेम टाइप है जो आपका सॉक एफडी टाइप है। तो न्यू सॉकेट कॉमा, अब आपने अभी स्ट्रिंग कॉपी किया था बफर बी यू एफ, बफ डाल दीजिए। अब हमको लेंथ भी चाहिए होता तो रन टाइम पे स्ट्रिंग लेंथ यूज करते हैं। इस बफ को लीजिए और इसके अंदर डाल दीजिए, तो अब इसकी बफ, बफर की साइज भी मिल गई, आपको गिनना नहीं पड़ेगा इसको। फिर यहाँ कॉमा करके जीरो कर दीजिए और ये सेंड भी हो गया। और फिर ये हमने तीन चार काम कर लिए हैं, और फिर प्रिंट एफ क्लोजिंग कनेक्शन, ठीक, यहां तक काम बन गया। अब इसको सेव कर लीजिए, इसको सेव कर लीजिए। अच्छा, यहां पर न्यू एडीडीआर है, इसको ये थोड़ा सा ही गलत हो गया, यहां पर न्यू एडीडीआर, क्योंकि न्यू सॉकेट बनाना है तो न्यू एडीडीआर देंगे, ठीक है। न्यू सॉकेट आपने देखा, तो यहां थोड़ा सा परिवर्तन कर रहा हूं मैं, चेंज कर रहा हूं, डिबगिंग कर रहा हूं। आप क्या करेंगे, न्यू एडीडीआर डालेंगे यहां पर और एम्परसेंड लगाएंगे एडीआर अंडरस्कोर साइज के आगे, ध्यान रहेगा। दो चीज मैंने इसमें चेंज की है, एम्परसेंड न्यू एडीडीआर और फिर उसके बाद जो उसके आगे एड्रेस एड्रेस के आगे मैंने एम्परसेंड लगा दिया। अब सर्वर चला रहा हूं मैं, GCC TCP server dot C dash O server, ये आपको कमांड लिखना है। इससे सर्वर नाम की एक फाइल बन जाएगी और उसको हम रन कराएंगे। तो पहले सर्वर ओपन कर लीजिए। सर्वर एक ही बार लिसन करेगा क्योंकि इनफाइनाइट नहीं चल रहा, ये एक ही बार एक ही बार सुनेगा, ठीक है जी। तो देखिए अब ये सर्वर सॉकेट क्रिएट हो गया, बाइंड टू पोर्ट नंबर, वो पोर्ट नंबर मैंने ऐसे फोर फोर फाइव फाइव दे दिया, आप फाइव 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 दे दीजिए, वो आपके ऊपर है। तो जिस भी पोर्ट पे करवाना चाहें, ठीक, तो आप जो वहां देंगे वो यहां दे दीजिएगा। अभी मैंने फोर फोर फाइव फाइव लिखा है, इसको चेंज कर दीजिएगा। अब हमको चलाना है क्लाइंट, पहले सर्वर चलेगा उसके बाद क्लाइंट चलेगा, ध्यान रहेगा, पहले सर्वर चलेगा फिर क्लाइंट चलता है। तो अब G C C G C C T C P client dot C ये हो गया आपका, और फिर डैश ओ फिर क्लाइंट, क्लाइंट नाम की एक फाइल बन गई, बाइनरी फाइल। अब इसको हम रन करा लेंगे। थोड़ा मैं आपको दोनों को दिखा देता हूं ताकि आप देखेंगे कि यहां से, से चलेगा तो वहां जाएगा। अब लिसनिंग कर रहा है ना, तो लिसन जो कर रहा है वहां पर ये अभी हमारा जो सर्वर है वो लिसन कर रहा है, सुन रहा है अभी। हाँ, अब क्लाइंट हमने चला दिया है, मतलब क्लाइंट को रन कराना बाकी है, तो क्लाइंट को रन कराऊंगा। आप सर्वर की तरफ देखते रहिए और क्लाइंट की तरफ भी देखते रहिए। तो यहां पर हम इसको डॉट स्लैश क्लाइंट नाम की फाइल बनी थी तो ये तो गलत गलत लिख दिया, सी एल I N T करता हूं मैं इसको, dot slash client C L I E N T. देखिए आप, ठीक है, hello from me, data received, और वहां पर भी पहुंच गया। बाइंड टू पोर्ट नंबर 4455 लिखा है, इसको 5555 कर दीजिएगा, क्लोजिंग कनेक्शन, ठीक है, कम्युनिकेशन हो गया यहां पर, राइट, हेलो फ्रॉम मी आ गया यहां पर क्लाइंट के पास था, कहां पर, सर्वर के पास, सर्वर से क्लाइंट में चीजें आ गई।